प्यारे बच्चों, कक्षा दस कक्षा दस, विषय विज्ञान विषय विज्ञान, जो कि आपकी परीक्षाएँ भी महत्वपूर्ण हैं और परीक्षाएँ बिल्कुल बिल्कुल पास में हैं, ठीक है? परीक्षाएँ एकदम नज़दीक हैं। आइए आपको कुछ प्रश्न बताते हैं जो कि महत्वपूर्ण हैं परीक्षाओं की दृष्टि से, बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से। इनको आप देख लीजिए बड़े अच्छे तरीके से और अपनी परीक्षा में इसको कीजिएगा, ठीक है? परीक्षा में प्रश्न आएगा, ज़रूर आएगा, ये प्रश्न आता है, इसको बड़ी आसानी से आपको समझाएंगे। देखिए प्रश्न है, प्रश्न है चार मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। चार मीटर फोकस दूरी वाले, चार मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस, अवतल लेंस की क्षमता, की क्षमता ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए ये प्रश्न आपको ज़रूर मिलेगा, हो सकता है चार मीटर ना मिले, एक मीटर हो या चार मीटर एग्जैक्ट भी आ सकता है, या दो मीटर आ जाए या सेंटीमीटर में आ जाए, लेकिन आपको जब पता होगा कि इसे करना कैसे है तो आप बड़ी आसानी से इसको कर सकते हैं। ये क्वेश्चन एक नंबर या दो नंबर में अवश्य आएगा। कभी-कभी यह चार नंबर का भी एक पार्ट होता है, क्योंकि चार नंबर बड़ा क्वेश्चन होता है तो दो या तीन पार्टों में होता है। अब देखिए चार मीटर फोकस दूरी की जो है वो क्षमता, तो लेंस की क्षमता हमने आपको बताई थी, लेंस की क्षमता, ठीक है, बराबर एक बटे एफ, कब? जब फोकस दूरी किसमें हो, मीटर में हो, ठीक है, ऐसा बताया था। और दूसरा लेंस की क्षमता बताई थी, लेंस की क्षमता बताई थी आपको सौ बटे एफ, जब एफ काहे में हो, सेंटीमीटर में हो, यानी लेंस की फोकस दूरी, यानी ये जो फोकस दूरी है वो काहे में होनी चाहिए, सेंटीमीटर में दी हो, और तब ये सूत्र होगा लेंस की क्षमता बराबर सौ बटे एफ सेंटीमीटर में। और यदि यह फोकस दूरी काहे में दी है, मीटर में दी है, जैसा कि यहाँ पर दे रखा है, तो सूत्र लगेगा ये वाला, लेंस की क्षमता बराबर एक बट्टे एफ काहे में, मीटर में। ठीक है, तो यहाँ पे हमको मीटर में दी है तो इसलिए सूत्र ये लगेगा। तो यहाँ पे लेंस की क्षमता बराबर लेंस की फोकस दूरी कितनी दी है, फोकस दूरी, हाँ पहला देख लीजिएगा लेंस कैसा है, यहाँ पे है अवतल लेंस। कैसा लेंस है, अवतल लेंस है। अगर अवतल लेंस होता है तो फोकस दूरी को काहे में लेते हैं, ऋणात्मक में लेते हैं। यहाँ पर चार मीटर है तो ऋण चार मीटर। और अगर लेंस उत्तल हो तो फोकस दूरी धनात्मक होती है, क्योंकि उत्तल लेंस की फोकस दूरी क्या होती है, धनात्मक होती है। ठीक है, अब देखिएगा तो चार मीटर ले ली और लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता, क्षमता को दिखाते हैं P से, P फॉर पावर, पावर माने क्षमता। एक बटे एफ वाला सूत्र होगा तो F की जगह पे है माइनस चार मीटर, माइनस चार मीटर है। ये हो जाएगा लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता P बराबर हो जाएगा एक को चार से भाग करेंगे, ये माइनस ऊपर आएगा, माइनस आंसर होगा जीरो दशमलव दो पाँच डी। डी फॉर क्या होता है, डायोप्टर। डायोप्टर क्या होता है, लेंस की क्षमता का मात्रक, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है, और इसे डी से दिखाते हैं। ठीक है ना, समझ में आई बात। अच्छा, ये प्रश्न भी पूछता है लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, तो लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर। तो ये इस प्रकार से निकाल लेंगे, इसको जरूर आप तैयार कर लीजिए क्योंकि ये प्रश्न आएगा ही आएगा। तो जो प्रश्न आने वाला है तो उसको क्यों ना हम पहले से कंठस्थ कर लें, तैयार कर लें। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? ये दो नंबर में आएगा।
आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो इसका सीधा सीधा उत्तर है, एक घटना होती है जो कि अंतरिक्ष में घटना होती है। देखिए, जो हमारा अंतरिक्ष है, आकाश है, वो छोटे छोटे धूल के कणों से भरा हुआ है, भरा पड़ा है। जो हमारा आकाश है वो छोटे छोटे धूल के कणों से भरा पड़ा है। ये आकाश हुआ और ये छोटे छोटे कण क्या हैं? धूल के कण हैं, धूल के कण हैं। ठीक है, अब सूर्य से प्रकाश चलता है, सूर्य से प्रकाश चला, एस फॉर सन, ये किरणों में आएगा, किरणों के रूप में आएगा। ठीक है, तो जब ये सूर्य का प्रकाश जो होता है वो श्वेत प्रकाश होता है। क्या होता है? श्वेत प्रकाश, समझ गए? और श्वेत प्रकाश जो है वो सात रंगों से बना होता है। विब जी वाई ओ आर, एक दो तीन चार पाँच छः सात, विबग्योर, सात रंग होते हैं ये। तो इसमें जो बैंगनी रंग होता है, सॉरी जो नीला रंग होता है वो भी होता है। सात रंगों में नीला नीला रंग भी होता है। तो जब नीले रंग की किरणें इस धूल के कण से टकराती हैं तो वह चारों दिशाओं में फैल जाती हैं, चारों दिशाओं में फैल जाती हैं इस प्रकार से। इस घटना को बोलते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। क्या बोलते हैं? प्रकाश का प्रकीर्णन बोलते हैं। तो प्रकाश का प्रकीर्णन किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन ज्यादा होता है? नीले रंग का। किस रंग के प्रकाश का? नीले रंग का। प्रकीर्णन माने फैल जाना चारों दिशाओं में। इसीलिए चूंकि नीले रंग का प्रकीर्णन ज्यादा होता है, इसलिए आकाश का रंग जो है वो हो नीला दिखाई पड़ता है। तो आंसर होगा नीला क्यों दिखाई पड़ता है आकाश? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ठीक है, इस प्रकार से ये इसका आंसर हो गया। तो बच्चों, उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ, लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। अगर कोई क्वेश्चन पूछना है, किसी क्वेश्चन पे आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन लिख दीजिए, हम उस पर एक वीडियो अलग से बना के आपको समझा देंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हैव ए नाइस टाइम, पढ़ते रहिए। Thank you.